भारत में एकहतरमी मिस्वर्ड प्रतियोगिता का होगा आयोजन, नौमार्ज को होगा फाइनल मिस्वर्ड के आधिकारी के पेज ने एक्स पर लिखा है कि मिस्वर्ड की अध्यक्ष जूलिया मारले CBE ने कहा है कि उनका मन उत्सा से भर गया है क्योंकि उन्होंने गर्व से भारत को मिस्वर्ड के मेजवन देश के रूप में घोशित किया है सुन्दर्ता, विविधता और शशक्तिक रण का उत्सव इंतजार कर रहा है 71 मिस्वर्ड फाइनल का सीधा प्रशारण 9 मार्च को साम साढ़े साथ बजे से रात साढ़े दस बजे के बीच मुंबई के जीयो कन्वेंशन शेंटर से किया जाएगा भारत 28 साल के अंतराल के बाद 71 मिस्वर्ड प्रतियोगिता की मेजवानी कर रहा है इसका इसक्रम का दुनिया भर में स्ट्रीम और प्रसारण किया जाएगा आपको बता दे कि भारत में अब तक कई महिलाओं को मिस्वर्ड का खिताब मिल चुका है भारत की एस वर्याराय बच्चन 1994 में मिस्वर्ड का ताज अपने घर ले आई जबकि डाइना हेडन को 1997 में मिस्वर्ड का ताज पहनाया गया युकता मुकी 1999 में भारत की चौथी मिस्वर्ड बनी और पियंका चोपरा ने 2000 में मिस्वर्ड का खिता मानुसी छिलर को मिस्वर्ड का ताज 2017 में पहनाया गया जबकि पॉलेंट की कैरोलिना विलावस का आखरी विजेता थी और परतियोगिता के अंत में अगली मिस वर्ड का ताज पहनेंगी। एक खतरमी मिस वर्ड परतियोगिता इस वर्स अठाड़ से नो मर्ज के विच होने जा रहा है। में भारत परियतन विकास निगम द्वारा आयोजित किया जाएगा। और एक हतरमा मिस वर्ड ग्लोवल फिनाले 9 मर्च को आयोजित किया जाएगा। मिस वर्ड संगटन के अध्यक्ष और CEO जूलिया एलविन मारले सिवी ने एक बयान में कहा कि भारत एक ऐसा देश है जिसे मैं पसंद करती हूँ। वापस लोटना और इस देश की सुंदर्ता का अनुभव करने के लिए 120 राष्ट्रिये चैंपियनों को लाना एक बहुत बड़ा सम्मान है। मिस वर्ल्ड नहीं है, एक सिर्फ कार्जक्रम नहीं है, यह महिला उपलब्दी का जस्न मनाने के लिए एक महीने तक चलने वाला उत्सव है। हम दुनिया को भारत लाएंगे और भारत को दुनिया के सामने प्रदर्शित करेंगे। मिस वर्ल इवेंट की स्थापना 1951 में होई थी। और कहा गया है कि हम पारमपरिक्षंदर्य और प्रतियोगिताओं से परे हैं। बता दे कि इस वर्स प्रतियोगि के पास विशाल मिश वर्ल डॉट कम प्रेटफर्म पर अपना स्वेम का मीडिया चैनल होगा जो यह दिखाएगा कि उन्हें शिर्ष 20 फाइनल में क्यों आगे बढ़ना चाहिए। एक अतार में मिस वर्ल का फाइनल का निर्मान एंडेमोल शाइन इंडिया कर रही है। इस तरह की अपडेट खबरों के लिए बने रहें एमजी मीडिया नियूज के साथ।